दुनिया का हर चौथा डायबिटिक मरीज भारत में है और यही नहीं लैंसेट की रिपोर्ट बताती है कि भारत में हर पांचवां वयस्क भारती डायबिटीज का शकार है इसमें से भी सबसे चिंता की बात ये है कि इसमें से भी 70% लोग इलाज के दायरे से बाहर हैं यानि भारत में डायबिटीज अब एक राश्रिय संकट का रूप ले चुका है इतने लोगों की संक्या भी बहुत जादा है जिनें पता ही नहीं कि उन्हें डायबिटीज है और इस महामारी से देश और समाज को बचाना है चर्चा करेंगे देश के चोटी के विशेशग्यों के साथ लेकिन पहले ये रिपोर्ट देखिए कोई माने या ना माने लेकिन ये कड़वी सचाई है कि भारत अब डायबिटीज की राजधानी बन चुका है इससे भी ज्यादा चौकाने और चिंता वाली बात ये है कि देश में एक बड़ा तपका ऐसे लोगों का है जिन्हें डायबिटीज तो है लेकिन वो इलाज से बंचित है पहले ज़रा ये समझ लीजिए कि भारत को मिले इस चिंता जनक टैक का आधार क्या है लेंसिट की ताजा रिपोर्ट बताती है कि दुनिया के कुल 82.8 करोड डायबिटीज मरीजों में से 25 पॉसेंट यानि हर चौथा मरीज भारत ये हैं और ये संख्या हर साल बढ़ रही है यहां तक कि पाकिस्तान, अमेरिका और चीन जैसे देशों की तुलना में ये आकड़ा कहीं ज्यादा चिंता जनक है रिपोर्ट के अनुसार भारत में डायबिटीज का प्रतिशत 1990 के बाद दुगना हो गया है पुरुष में ये 11.3% से बढ़कर 21.4% हो गया है और महिलाओं में 11.9% से बढ़कर 24% हो गया है चीन, अमेरिका, पाकिस्तान और ब्राजील जैसे देशों के मुकाबले भारत की हालत इसलिए भी ज्यादा चिंता जनक है क्योंकि यहां मरीज कम उमर में ही इस बीमारी के चपेट में आ रही है इलाज के अभाव में उन्हें दिल की बीमारिया, किड्नी फेलियर, अंधापन और कई बार और समय मृत्यू का खत्रा भी है लेंसिट की रिपोर्ट ये बताती है कि साल 2022 में करीब 21.2 करोड वयस्क भारतिय डायविटीज का शिकार थे लेकिन उनमें से अधिकतर इलाज के दाइरे से बाहर है डायविटीज से ग्रस्त 21.2 करोड भारतियों में से लगभग 70 प्रतिश्रत लोग इलाज ही नहीं करा पा रहे इसका मतलब ये है कि लगभग 15 करोड लोग जो की कई देश की पूरी जनसंख्या के बराबर है डायविटीज के खतरनाक दाइरे में बिना इलाज के फसे हुए है नतीजा जब तक इस बिमारी के गंभीर परिणाम सामने आते हैं जिसमें दिल की बिमारिया, किड्नी फेलियर, पैरों की नसों का खराब होना, आखों की रोशनी चले जाना और अव समय मौत तक का खतरा शामिल है, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है कुल मिलाकर लैंसिट के रिपोर्ट देखे तो भारत में केवल 30% डायविटीज के मरीज़ों ही नियमित इलाज मिल पा रहा है संकट यही नहीं है इसके अलावा भी कई लोग बिमारी का इलाज नहीं करवाते, कुछ घरेलू उपायों पर धिरभर करते हैं और कई लोग अपने स्तर पर ही डॉक्टर बनने की कोशिश करते हैं जिससे उनकी सेहत किस्तिती और भी ज्यादा बिगड़ जाती है अब सवाल यह है कि आखिर किया क्या जाए जानकार मानते हैं कि इस पर दो तरह से काम होना जरूरी है पहला व्यक्तिगत स्तर पर और दूसरा नीतिगत स्तर पर डाइबिटीज से दूर रहने के लिए साल में एक बार शुगर का टेस्क जरूर करवाए चीनी और टेलिये खाने का सेवन कम करें रोजाना 30 मिनट एक्सरसाइज को अपनी आधत बनाए डाइबिटीज हो जाए तो नियमत दवाईउं का सेवन करें और इधर उधर के इलाज और नुसको को छोड़कर विशिसग्य डॉक्टर से समय समय पर सला लेते रहें इसके अलावा जो कदम नीतिगत स्तर पर उठाये जाने चाहिए उनमें इलाज तक पहुँच बढ़ाने के लिए स्वास्त केंद्रों में सुधार हो डाइबिटीज जागरुकता के लिए राश्य अभ्यान चलाया जाए दवाओं के उपलब्दता और सस्ती दरे सुनश्चित की जाए शहरी और ग्रामिड इलाकों में नियमित जाज की सुविधा बढ़ाई जाए स्वस्त जीवन शैली के बारे में सिक्षा प्रणाली में पाठिक्रम में शामिल किया जाए इसके अलावा डाइबिटीज के बढ़ते प्रकोप का फाइदा उठाकर मेंस्ट्रीम और सोशल मीडिया पर डाइबिटीज के इलाज और रोक्थाम को लेकर तरह तरह के जूठे और भ्रामक दावे करने वालों पर नकेल कसना भी बहुत जरूरी है इस तरह समाज सरकार और व्यक्तिकत सर पर सब को मिलकर डाइबिटीज की महामारी को देश से उखाडने के लिए काम करना होगा विरो रिपोर्ट जी मीडिया इस मुद्दे पर बाचीत करने के लिए इस फक्त मेरे साथ बहुत ही खास महमान मौजूद है इन फैक्ट इस पूरे मसले पर देश के जाने माने चेहरे इस फक्त हमारे साथ है सफागत करते हैं डॉक्टर शशांग जोशी का सीनियर डियाबिटलाजिस्ट हैं लीलावती अस्पताल से जुड़े हुए इस पूरे मामले में देश और विदेश में ख्याती प्राप डॉक्टर हैं आप बहुत सपागत है लॉक्टर जोशी आपका हमारे शोपे अमारे साथ है जोवारे सीनियर डियरेक्टर हैं सेन्टर फोर डियाबिटी इस बिलके मैक्स हॉस्पिटल में आप भी एक बड़े स्थम्भ हैं इस पूरे मसले पर बाक्चीत की जब जब बात होती है बहुत बहुत सफागत है डॉक्टर जिंगन आपका भी हमारे शोप है और हमारे साथ है डॉक्टर हंसा जी योगेंद्र प्रेजिडेंट है इंडियन योगा असोसियेशन की बहुत च जोशी आपसे मैं चर्चा की शुरुआत कर रहा हूं आकड़े बड़े भयावा हैं सर डबलू एचो की रिपोर्ट बताती है साड़े साथ करोड से जादा लोग तो डाइबटीक है इन में से भी अगर हम आगे पढ़ हैं तो धाई करोड से जादा लोग प्री डाइबटी यह आकड़े जब हम जोडते हैं तो सिर्फ एक चिंता की तस्वीर उभरती है सर क्या स्थिती हमारे काबू में है अभी भी या बेकाबू हो गई है सर भारत में दिपक जी धन्यवाद हमको वापस बुलाने को और मैं आपकी सराना करता हूँ कि आप ये हेल्थ एजूकेशन एक अपने मिशन किया है आपका और लैंसेट का रिपोर्ट डरावना जरूर है लेकिन उससे हम बिल्कुल समत नहीं है क्योंकि उन्होंने कोई नया रिसर्च किया है डवल्यो एचो ने इंपिरियल कॉलेज लंडन को आउट्सोर्स किया था और उन्होंने जो मोहन जी और हमने आइसेम और इंडैप स्टडी जिसके हम भी भाग है पिया है महरास्टा से उसका ही डाटा यूज किया था लेकिन हमने शुगर याने ग्लुकोस की जो हम मानते हैं भारत में एक्विरेट नहीं है क्योंकि भारत में थैलसीमिया, सिकल सेल, एनीमिया, हिमोगलोमिन पतीज होती है इसलिए इसके जो आकड़े भारत बंस के लिए आये है 100 मिलियन से 200 मिलियन होना इसमें कोई बढ़ता आउनी हुआ है वही जो जुना डाटा मोहन जी ने जो पब्लिश कहा था लाइन सेट में वही डाटा उन्होंने एक्स्तापोलेट किया A1C की वैल्यू लेके और इसके लिए ये नंबर डबल लग रहा है लेकिन डरने की कोई बात नहीं है लेकिन एक चीज़ जरूर है कि पूरे दुनिया में भारत इंक्लूडे है और मानसिक तनाव भी बढ़ गए है तो यह जो सम्मिश्रण हुआ है फिजिकल इनक्टिविटी और बाकी चीजों का यह है दूसरी बात लैंसेट रिपोर्ट की जो चिंता जनक बात है यह दो है एक तो अवेरनिस यह लोगों को पता ही नहीं रहता है कि उनको मदू में है तो यह दो चीज जरूर है लैंसेट का जो इंपिरियल स्टडी ने स्टडी किया का रिपोर्ट है लेकिन हमको आज वर्ड मदू में दिन है इंटरनेशनल डियाबिटीस फेडरेशन का उसका मैं माजी अध्यक्षे भी रह चुका हूं साउथिस डेशा रिजन के लिए तो हमको यही करना है कि सतरक रहना चाहिए हमको जागरूत रहना चाहिए हमारे घर मे किसी को भी मदू में होगा तो बार-बार बाकी सब लोगों की भी जाज करनी चाहिए मदू में कि वह वर्ष बीस के उपर पेट की चर्वी होगी या कोई भी मेटाबॉलिक डिसीज होगी तो उनकी चाचनी करनी बहुत जरूरी है और उसके बार में चीज है कि दवाई, ल तीन पॉइंट्स निकालूँगा डॉक्टर जिंगन के लिए, डॉक्टर जिंगन अब तीन चीजे हैं, पहला एक तो लोगों को पता नहीं है कि उनको डियाबिटीज है, दूसरा जिन लोगों को पता भी है उनमें से सिफ 30 प्रतिशत लोग ही नियमित इलाज ले रहे हैं और तीसरा डेटा बहुत चिंता जनक है, वो है 70 प्रतिशत डायबिटिक लोगों का इलाज के दाएरे से बाहर हो जाना, अब इसके पीछे के कारण ये भी हो सकते हैं, जो सर ने बताए एक तो लापरवाही, और दूसरा अफोर्डिबिलिटी भी एक एक इशू है, बट इ कि ये क्या हमें आश्वस्त करता है कि हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं डायबिटीज के खिलाफ वो हम जीत पाएंगे? जो ब्लकुल घंभीर नहीं है और डायबिटीज जो एक साइलन्ट किलर है, क्योंकि इसके बारे में जब पता लगता है तब आल्रेडी दस साल बीच चुके होते हैं, और जब आप आते हैं डॉक्टर के पास में तब आल्रेडी आपको जटिलता हैं जैसे आँखों पे अस और इसका मुख्य कारण क्या है कि लोगों को अभी तक जाग रुकता नहीं है कोई बताता नहीं है यह जो माध्यम जैसे आपने शुरू किया इस तरीके से रेगलर माध्यम हो कि डायवटीज के यह लक्षन हो सकते हैं अगर आपको पेशाब बार बार जाते हैं आपका वेट हाई रिस्क ग्रूप है आपके माता पिता को डायवटीज जैसे कहते हैं ना कि डायवटीज रंस इन दा फैमिली और इसी तरह से मुटापा जो है ना ओबेसिटी रंस इन दा फैमिली बिकॉस नोबडी रंस इन दा फैमिली क्यों कोई चलता नहीं है तो जब आपके जिवन है आराम परस जिंदगी हो गई दीबग जी मैं बता हुगा कि सेवन सिंस ऑफ मॉडरल लाइफ जो है ना हम उसके बारे में अगर मात बात करें तो वही आज रिस्पॉंसिबल है जी संक्षिवल है जो इंसीडेंस है उसको बढ़ाने में सबसे पहला एस जो है उसमे जो है इतना टाइम नहीं उनके पास कि वो सो सके उसके उसके बाद आता है एक्सेसिव सॉल्ट एंड सैचुरेटेड फैट्स है इसके बाद में एक्सेसिव शुगर है स्मोकिंग है और स्प्रिट्स या अलकॉलिक बेवरिज है इस सातों जो एस या सिंस है मॉडरल यह साथ सिंस को अगर आप रखें अपने दिमाग में तो मैं तो यह कहता हूँ कि एक एस और जुड़ जाएगा आपकी लाइफ में वो जुड़ेगा सेहत अगर आप इन साथ से दूर रहेंगे तो जो सबसे अची चीज आपके साथ जुड़ेगी वो है सेहत और इसलिए इसका ध्यान रखिए तैंक्यू सो मुझ डॉक्टर साब आपने बहुत अच्छे तरीके से बता दिया मुझे लगता है यह टेक अवे होना चाहिए आज के शो का कि किस तरह से डेटा जो सर ने बताए डॉक्टर जोशी ने और आपने जो सार बताया यह बहुत इंपोर्ट खास तोर से जो प्री डाइबटिक हैं उन लोगों के लिए तो बहुत बढ़िया यह एक जरिया है लेकिन कैसे मोटिवीट किया जाए डाइबटिक पेशिंट्स को टू अडॉप्ट योगा एज लाइफस्टाइल चेंज मैं देखिए पहने तो हर इंसान को यह सबढ़ना चाहिए कि डॉक्टर अपना काम कर रहे हैं बगर मुझे भी तो अपना काम करना चाहिए ना मैं अगर अपने आपको सही रखना चाहूं तो मैं रख सकती हूँ और बहुत जरूरी है कि डाइबटिस एक डीजनरेटिव डिज को तो शरीर से बाहर निकालना ही है और इसलिए योग शास्त्र साब्दे है कि क्या क्या करना चाहिए अब डॉक्टर चांग जोशी ने तो बताई दिया लेकिन पहला काम यह है कि हर इंसान यह जिम्मेदारी खुद ले कि बुझे डाइबटिस हटाता है वो खुद का जब हम कहते हैं कि डाइबेटीज में समय से खाना खाना बहुत जरूरी है टाइमली इटिंग फूद वो टाइम को डिस्टब मत करें तो ग्लुकोज मैनेजमेंट से ही नहीं रहेगा इसलिए समय पर खाओ और खाते वकर ध्यान रखो कि भूख लगी हो अगर भूख नहीं लग है कि वो अमुक चीजे जैसे उसका डाइजेशन अच्छा हो प्रो बायोटिक चीजे वो खानी बहुत जरूरी है क्योंकि जब जटर ठीक रहेगा तो हर चीज सही रहती है और इसलिए उनको दही पेट में जाना चाहिए डाइबिटीज में रिसर्च किया है मेथी के उपर वो मेथी रात को भिगो दी और सवेरे दही में भिगो दो तो और भी अच्छा है नहीं तो भिगो दो पानी में सवेरे उसे चबा के खालो और साथ में सवेरे के नाश्ता ही दही और पराठा या दही और कुछ इस तरह की चीजे ही उपमा शीरा वो ज्यादा अच्छा रह कि आपको एक तो वाकिंग बहुत बहुत ही ज़रूरी है इसलिए इनसान को कम से कम 45 मिनिट सवेरे और शाम को आधा गल्टा चलना ही है मेरे पास बहुत बार लोग आते कहते हैं सवेरे समय नहीं है शाम को ही चलेगे मैं कहते हूं डायबिटीज के लिए तो बिल्कुल नहीं और किसी के लिए भी देंग सवेरे सवेरे प्रकृति के साथ संबद जोड़ना अक्सिजन जादा लेना बहुत ज़रूरी है और इसलिए वार्निग वाक असेंशल जरूरी है कि मन की सिती एक यह बात याद रखिए कि मन में हर डायबिटीक का देखा है कि वो बड़ा अपना काम खुद करें तो डिस्टर्ब नहीं होगा दूसरे आपकी तरह काम नहीं कर सकते वो आपकी तरह इंटेलिजन नहीं है शायद तो यह बात याद रखिए कि परसन हैस्ट वी सेल्फ रिलाइन डू यॉर वर्क यॉर सेल्फ अपना करें यानि कि मैम अगर मैं आपक अधर की सोच में भी है तो प्रकृति के साथ जुडाव आपने कर लिया और खुद के साथ जुडाव आपने कर लिया खुद की सोच को साध लिया सिद्धी कर ली मन की सिद्धी कर ली तो भी आपका काम हो जाएगा पर संबवता बाहरी चीजों पर आपको डिपेंड़न न आज और रिजल्ट मिलते नहीं हैं और इन भ्रांतियों में वो पूरा जीवन गुजार देता है अपनी जिसमें उसकी quality of life compromise हो जाती है एक छोड़े से ब्रेक के बाद इस पर चर्चा आज World Diabetes Day है और World Diabetes Day पर बड़े ही मन्थन के साथ हम इस विशय पर चर्चा कर रहे हैं कि ऐसा हमने कौन सा स्वागत सत्कार कर दिया का Diabetes का ऐसे हमने कौन से circumstances खड़े कर दिये कि Diabetes को इंडिया इतना पसंद आ गया इतना जादा प्रसार आज थोड़ा सा टहर कर इसी पर चर्चा हो रही है डॉक्टर जोशी आपने बड़ी important चीज़ें बताई सर एक तो physical in activity तो ही undiagnosed diabetics और उसके उपर digitization और gadgetization अब इसमें भी कुछ ब्रहांतियां है सर जो हम भारतियों के मन में रहती है और हम ना बड़े निश्चन तो होकर रहते हैं उसमें से सबसे प्रबल ब्रहांती ये है कि मैं तो जवान हूं मुझे diabetes हो नहीं सकता और उसके उपर मेरी family में भी कोई history नहीं है तो मुझे diabetes हो नहीं सकता और वो इस ब्रहांती के साथ तब तक जीता है जब तक एक दिन उसकी रिपोर्ट ये नहीं बता देती कि साब आप diabetic हैं ये वस्तुस्तिती है क्यों सर ये बरांती सही है क्या नहीं है सही नहीं है क्योंकि हमारी progress हो रही है हमको ज़्यादा पैसा मिल रहा है पूरा अपना देश प्रगतिशील है तो ये प्रगतिशील का एक site effect है कि हमको कुछ नहीं हो सकता है पे कर रहे हैं हम ज़्यादा पैसा कमाने का जैसे हम अभी खाना directly order करते है डिजिटल फूड से और इल्टरा प्रोसेस फूड खाते है फीजिकल इनक्टिविटी बढ़ाते है तो हमने एक ऐसी एक आशा है कि हमको हो जी नहीं सकता है और हो भी गया तो कुछ नहीं होगा तो यह हमको जो attitude है यह change होना बहुत जरूरी है और seriously लेना बहुत जरूरी है अकसर हमारे पास लोग आते है जब उनको heart attack होता है उनकी kidney खराब होती है उनके nerves खराब होती है फिर आते है यह बहु जाती है और यह white end जैसे होती है पूरे body को अंदर से होकला बना देती है तो इसलिए हमको थोड़ा सा सावधानी बरत नहीं चाहिए क्योंकि हमारे इसमें ऐसी lifestyle है तो रेक्लेस नहीं रही है और please take care of us absolutely sir और भरांतियों से बाहर निकलना बहुत जरूरी है इस denial mode से बाहर निकलना बहुत जरूरी है और उसके लिए जरूरी है वस्तोस्तिती को समझना डॉक्टर जिंगन एक बार बार जो excuse दिया जाता है वो ये भी दिया जाता है कि साब मुझे pre-diabetic या diabetes अगर count हो भी गया तो मैं कुछ न कुछ करके इसको ठीक ठाक कर लूँगा या मैं कुछ नुस्खे वगर अपना लूँगा उससे ठीक हो जाओंगा क्यूंकि अगर मैंने दवाई शुरू करी तो ये दवाईयां तो मेरे लिए और घातक हैं ये भी भरांतिय है कि दो-चार महीने आप एक साल दो-साल दवाईयां खालीजे इन डायबिटीज से हो ना हो लेकिन किड्नी फेलिय और आपकी इन दवाउं से हो जाएगा इस तरह की बाते भी होती हैं क्या ये ब्रहांतियां सही हैं सर ये ब्रहांतियां बिल्कुल गलत है और जैसा आपने बिल्कुल सही का कि प्री ये 77 मिलियन है उतने ही लोग प्री डायबिटीज है जो आगे चलके हर साल 10% की स्पीड से ये डायबिटीज में कनवर्ट हो जाते हैं तो इन लोगों को प्री डायबिटीज वाले को रोकने का जो सरकार का सबसे बड़ा इस समय जो स्ट्रेस है वो यही है कि अगर हम इस व प्री डायबिटीज को आगे चलके डायबिटीज में नहीं कनवर्ट होगी एक तो ये बहुत गलत है दूसरा आपने ये कहा ये बिल्कुल सही आपने कहा कि लोग जो है डायबिटीज की दवाईया इसलिए नहीं इस्तमाल करते हैं उनके अंदर ये कैसी ब्रांती है कि वो आख्यों पे असर हो क्योंकि देखिए 75% से ज़्यादा लोगों के अंदर डायबिटीज में हार्ट प्रावलम्स होती हैं 30-40% लोगों के अंदर किड्नी खराब हो जाती है अगर आखों की बात करें तो एक में तीन में से एक व्यक्ति को जो है देखने की तकलीफ होने लगती है और पैर की नसों की जो कि आजकल के टाइम में देखिए पैर की सबसे ज़्यादा प्रावलम है और खास करके सर्दियों में अगर हम बात करें तो डायबिटीज के मरीज़ों को उसकी संवेदना नहीं होती और कई बार वो डिरेक्ट हीटर के सामने पैर रख लेत लेते हैं या कई बार जो एक दम से गरम पानी की बॉटल अपने वाल लगा लेते हैं और उससे उनका पैर जल भी जाने के एक बिलकुल दोयम दर्जे की जीवन जीने से बढ़िया है कि आप समय पर इन ब्रांतियों से बाहर आके अपना इलाज शुरू करें और यही यही ह उन्हें लगता है कि यह एक ऐसा एक्सरसाइस का रूटीन है जो उनके लिए निभा पाना बड़ा मुश्किल है और खास तोर से डाइबिटीक लोग क्योंकि लोग उनकी मोबिलिटी भी कम हो जाती है वजन वगएरा बढ़ जाता है तो वो लोग बड़े हिचकी चाते है म उनके लिए कुछ कहना चाहें डॉक्टर हंसा जी माम बैलेंस एक सभाव बदलना जरूरी है कि आप खाएंगे तो थोड़ा खाएंगे बहुत ज्यादा नहीं घर का खाना ही खाएंगे कुछ डिसिप्लिन आसनों में ऐसे सिंपल सिंपल आसन होते हैं जिसे लंबा सांस लिया दोनों हाथ को उपर लेके पकड़ा नैच्रली और अच्छे वापिस नीचे आएंगे बहुत सिंपल सिंपल आपको कठी चीज़े करनी नहीं क्योंकि आंक का भी ध्यान देना है एक्स्रमेटी स्पैर का भी ध्यान देना है पूरे बॉड़ी का ध्यान देना है तोड़े ही बहुत ही सिंपल आसन है जो आप सोते से बैड क अंदर कर लीजे और फिर उठिये आप स्नान कर रहे है तब थोड़ा चरीर को एक्टिव रखके स्नान करिए आप ऑफिस में बैटके काम कर रहे है हर 2020 का फॉर्विला अपना ये हर 20 मिनिट में एक लंबा सांस ले लिया दूसरे 20 मिनिट में जरा चलके बारी के पास आ गए दूर की कोई चीज देख ली इस तरह अपने जीवन में योग को बनाना है योग जीवन जिया जाता है आदा घंटा करने वाली चीज योग नहीं है कुछ आसन कर लिए योग हो गया आपने ठीक का मैं और समय की मेरे पास कमी है तो इसलिए वाक शमा के साथ में आपको कितना आसान और आत्मसाथ करने वाली चीज योग है और हमारे तीनों मेहमानों की बातों को आप आत्मसाथ कर लेंगे तो डाइबटीस दूर दूर तक फटकेगी नहीं आपके आसपास लेकिन शर्त ही है आपको जागना है माइंडफुल रहना है ब्रांतियों से दूर होन आपकी खबर आपका फाइदा में इतना ही नमस्कार